आज हम बात करेंगे IGNOU के तरफ से एक बड़ी Update आई है और इस Update के अकॉर्डिंग अगर आप IGNOU से कोई भी प्रोग्राम कंप्लीट कर चुके हैं या फिर कोई भी प्रोग्राम कर रहे हैं तो आपका इससे काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। और आज मैं आपको इसी के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। तो अगर आप IGNOU के स्टूडेंट हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। IGNOU के तरफ से ये जो Update आया है, इस Update के अकॉर्डिंग IGNOU के तरफ से एक पोर्टल बनाया गया है जिस पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। अब रजिस्ट्रेशन करवाने से पहले आप ये समझिए कि ये पोर्टल क्यों बनाया गया है और इससे आपका क्या फायदा होगा। तो IGNOU में क्या होता है कि समय समय पर प्लेसमेंट आता रहता है, जिसमें क्या होता है कि IGNOU आपको अलग-अलग कंपनी में नौकरी दिलवाता है या फिर नौकरी ऑफर करता है, जिसमें आपको इंटरव्यू के लिए जाना होता है, वहां पर या तो आपको इंटरव्यू देना होता है और कई बार रिटन एग्जाम भी लिया जाता है। और ये जो प्लेसमेंट आता है ये अलग-अलग राज्य में आता है और अलग-अलग रीजनल सेंटर के तरफ से आता है। और ये जब आता है तो इसमें क्या होता है कि रजिस्ट्रेशन के लिए बहुत ही कम समय दिया जाता है और ऐसे में क्या होता है कि बहुत से बच्चों को इसके बारे में पता भी नहीं चल पाता है और पता ना चल पाने के कारण प्लेसमेंट कब आता है और इसका लास्ट डेट कब चला जाता है नहीं पता चलने के कारण बहुत से बच्चों का नुकसान भी हो जाता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए अगर आप IGNOU के मेन वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ पर आपको न्यूज एंड अनाउंसमेंट वाले सेक्शन में एक लिंक मिल जाएगा registration for job placement, इस पर आप click करेंगे या फिर आप हमारी वेबसाइट पर आएंगे और यहाँ पर आपको मिल जाएगा जॉब अलर्ट, इस पर आप click करेंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं link for registration on the job portal, यहाँ पर आपको click करना होगा, फिर ये पेज ओपन हो जाएगा registration for campus placement. अब देखिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाने से आपका क्या फायदा होगा। इसमें आपको ये बताया गया है कि अगर आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो किसी भी रीजनल सेंटर के तरफ से या फिर किसी भी राज्य में प्लेसमेंट आता है तो यहाँ पर आप जो भी डिटेल्स देते हैं, यहाँ पर आपसे कुछ डिटेल्स मांगा गया है, तो आपके डिटेल्स के अकॉर्डिंग अगर कहीं पर भी प्लेसमेंट रहता है तो इसका इंफॉर्मेशन जो भी आप मोबाइल नंबर देते हैं या फिर ईमेल आईडी देते हैं वहां पर आपको तुरंत से ही प्रोवाइड करा दिया जाएगा। और जैसे ही आपको सही टाइम पर जानकारी मिल जाता है तो जहां पर भी प्लेसमेंट रहता है वहां पर आप जा सकते हैं और इंटरव्यू या फिर रिटन एग्जाम दे करके जो नौकरी है इसको आप प्राप्त कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आप कैंपस प्लेसमेंट के लिए इंटरेस्टेड है, यानी कि IGNOU आपको कहीं पर किसी भी कंपनी में नौकरी दिलवाता है और आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको click करना होगा, ये पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। रजिस्ट्रेशन करवाने से यही फायदा होगा कि कहीं पर भी प्लेसमेंट आता है आपको तुरंत से ही इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी डालना होगा और जो आपका नाम है वो आप यहाँ पर लिखेंगे।
यहाँ पर आपको अपना जेंडर बताना होगा, नीचे करेंगे यहाँ पर आपको अपना एज बताना होगा और यहाँ पर आपको ये बताना होगा कि आप IGNOU से कौन सा प्रोग्राम कर रहे हैं या फिर कर चुके हैं। यहाँ पर आपको अपना इनरोलमेंट नंबर लिखना होगा और नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि जो आपका फाइनल ग्रेड कार्ड है यानी कि मार्कशीट है वो आपको मिला है या फिर नहीं, यस या नो में यहाँ पर आपको आंसर देना होगा। इसके अलावा IGNOU के अलावा कहीं और से अगर आप कोई भी प्रोग्राम या फिर कोर्स कर रहे हैं तो उसका डिटेल आप यहाँ पर दे सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना रीजनल सेंटर बताना है कि आपका कौन सा रीजनल सेंटर है। यहाँ पर आपको ये बताना है कि अभी आप एम्प्लॉयड है या फिर नहीं, यस या नो में आपको आंसर देना होगा। यहाँ पर आपको वर्क एक्सपीरियंस बताना है, अगर कोई भी वर्क एक्सपीरियंस नहीं है तो यहाँ पर आप जीरो सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप एम्प्लॉयड है तो आपका क्या पोस्ट है वो आपको यहाँ पर बताना होगा। और अगर आप एम्प्लॉयड है तो आपका जो वर्क है वो फुल टाइम है या फिर पार्ट टाइम है वो आपको यहाँ पर बताना है। और यहाँ पर आपको ये बताना है कि अभी आप कौन से सिटी या फिर स्टेट में रहते हैं। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि जो जॉब है वो आप जहाँ पर रहते हैं उसी स्टेट या फिर सिटी में चाहते हैं या फिर पूरे कंट्री में कहीं पर भी, तो वो आप यहाँ पर बता सकते हैं। और यहाँ पर आपको पांच ऑप्शन दिए गए हैं कि आप कौन से फील्ड में जॉब प्राप्त करना चाहते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर आपको IT sector दिया गया है, अकाउंटिंग का दिया गया है, सेल्स का दिया गया है, तो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर यहाँ पर आप नो प्रेफरेंस भी सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको सैलरी का बताना है कि आप कितना सैलरी का उम्मीद करते हैं, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर बता सकते हैं। और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना होगा और यहाँ पर आपको कम्युनिकेशन का बताना है कि आपका हिंदी में और इंग्लिश में कम्युनिकेशन दोनों में सही है या फिर नहीं, या फिर कोई एक में ही आपका कम्युनिकेशन ठीक है, तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग बता सकते हैं। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको कम्युनिकेशन का रेटिंग देना है जिसमें कि आप एक से लेकर के तीन तक का नंबर सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप कोई और इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। और सभी डिटेल्स को डालने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे तो प्लेसमेंट के लिए, यानी कि कहीं पर भी प्लेसमेंट आता है तो इसके लिए जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको मिलता ही रहेगा, बस आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। तो अगर आप इसमें रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएगा और IGNOU के मेन वेबसाइट पर भी मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी Update इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे दिया हुआ है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।